नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भरद्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद बिवेक जहां मैं मोबाल और कम्पीटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारी वीडियो से लेकर आता रहता हूं अगर आप हनल पर नए हैं और आप ने हमको सब्सक्राइब कर सकते हैं हैं आज आपको कुछ नए तर्फ बताते हैं अगर 가드 मैप ज्यादा शानदार हैं और आपको बहुत ज्यादा दोस्तों ऐसे finger tap करनी है और आपने जिस जंगा पर finger tap किये वहाँ से आप जाएए और जाने के बाद देखिए आप देख रहा है यहाँ पर लिखा हुआ है measure distance आप इस पर क्लिक कीजिए जैसे ही आप measure distance पर क्लिक करेंगे अब देखिए यह point बन गया है यहाँ से यह मैं इस तरीके से जा रहा हूँ तो नीचे आपको meter में measure देख रहा होगा यह मैंने देख लिया कि मुझे यहाँ तक जाना है अब आप यहाँ पर add point के उपर यह जो plus देख रहा है इस पर क्लिक कर दीजिए यह यहाँ से point जो है add हो गया है अब दोस्तों जो है हम इसको यहाँ पर ऐसे move कर सकते हैं तो मानली जी मुझे यहाँ तक आना है यह देखिए मैं फिर इसको add कर देता हूं फिर मैं इस तरीके से यह आप देख सकते हैं यह तेरा MI यहाँ पर लिखा आ गया है यह जो distance आ रही है दोस्तों इस तरीके से अब आपको जितनी भी दूरी पर चल कर जाना हो गाड़ी से जाना हो आप ऐसे जो है इसको यहाँ प option आया है और आप साथ ही देख रहा होगा दोस्तों यह जो proper location दी जाती है यहाँ पर अब तापमान भी दिया जाने लगा है कि कितना तापमान वहाँ पर है तो आप उसके according भी जो है इसको आसानी के साथ देख सकते हैं एक दोस्तों मैं यहाँ को दिखाना चाहूंगा आप आप देखिए यहाँ पर जो options है यह बहुत जाद आपके काम आ सकते हैं आप नीचे आई यह देखिए route options आ रहा है अगर आपको avoid करना है toll free अगर road आपको देखनी है तो आप इसको enable कर दीजिए motorways आप ferries यह जो चीजे हैं इनको आप यहाँ कर सकते हैं आप इसको enable जो है toll text के माध्यम से काटा जाता है यह इस तरीके से यहाँ पर दिखाया जाता है उसी के साथ आप जैसी नीचे आएंगे देखिए यहाँ पर आप अपने map को north up कर सकते हैं तो आप इसको enable कर दीजिए तो आपका map जो है north up हो जाएगा speed limit भी आप यहाँ पर देख सकते है आप इनको enable कीजिए मैंने को enable कर रहा है आप जब google map को on करके जब आप गाड़ी पर गाड़ी चला रहे हो बाइक फोर्विलर जो भी तो speedometer और speed limit दोनों ही आपको यहाँ पर जो है आसानी के साथ दिखाई देंगी तो दोस्तों यह जो navigation की setting है यह कर सकते हैं और भी आप य इसको satellite पर कर दीजिए और अब यह जब satellite पर हो गया है दोस्तों तो आप इसको देख पा रहे होंगे यह आपको एक road का view दिखने लगा है खास वात इसमें यह है कि आप जैसे ही आप इसको zoom करेंगे और zoom करने के बाद अब जो है आप यहाँ पर इसको जैसे ही किसी भी point को क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको प्रॉपर यह जो है roadside आपको देखा ही देने लगेगी और नीचे आप यह जो left option देख रहा है अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ देखिए दोस्तों यह इन्होंने एक गूगल का जो street view बनाया है यह कितना अच्छा है यहाँ से आप खा देखने के लिगार वो तो यह तिरी के साथा छी आई जो है ज्यादा उनक्ना इंफ सकते हैं यह मल सकता है तो दोस्तों यह कुछ ज़दा important changes गूगल मैप ने की थे ये मैंने आपको आज इस वीडियो में बताया आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं शेर कर सकते हैं कमेंट कर सकते हैं मेरा नाम है वेविक भारत द्वाच थेंक यू